Good afternoon. Welcome to Bajaj Finance. My name is Nandini. How may I assist you?
Ji ma'am नमस्कार, मैं सुनील दुबे बात कर रहा हूँ। सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे Bajaj finance customer care से बात कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको लाइव प्रूफ के साथ Bajaj finance customer care से बात करके दिखाने वाले हैं। आपको वीडियो के लास्ट तक बने रहना है। इससे पहले दोस्तों हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों Bajaj finance customer care से बात करने के लिए सबसे पहले आपको अपने कॉल डायलर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको नंबर डायल करना है। आप लोग देख सकते हैं 8698010101। आप लोग यहाँ पर नंबर देख सकते हैं 8698010101। दोस्तों यह Bajaj finance customer care का ऑफिशियल नंबर है, इसी में आपको कॉल करना है। और दोस्तों यहाँ पर कॉल करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। जैसे कि दोस्तों इस वीडियो में जिस तरीके से आपको प्रोसेस बताने वाले हैं, सेम प्रोसेस को आपको फॉलो करना है, तभी जो है तो आप Bajaj finance customer care से बात कर पाएंगे, नहीं तो दोस्तों आपका टाइम वेस्ट होगा और आपकी बात भी नहीं हो पाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने Bajaj finance में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से कॉल करना होगा। तो यहाँ पर मैं अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से कॉल कर रहा हूँ। दोस्तों आपको वीडियो के लास्ट तक बने रहना है।
Bajaj finance limited में आपका स्वागत है। धोखाधड़ी की रिपोर्ट करने के लिए 1 दबाएं। एक्सक्लूसिव ऑफर्स के लिए 2 दबाएं। अपनी लोन डिटेल्स के लिए 3 दबाएं। अपने EMI network card के लिए 4 दबाएं।
यहाँ पर दोस्तों आपको 4 नंबर बटन को प्रेस करना है।
संबंधी जानकारी के लिए 5 दबाएं। अपने EMI network card की विस्तृत जानकारी के लिए 1 दबाएं। अपने EMI network card के लॉस या ब्लॉक संबंधी सूचना देने के लिए 2 दबाएं। अपनी लेटेस्ट EMI का स्टेटस जानने के लिए 3 दबाएं। अपने लोन स्टेटमेंट प्राप्त करने या अपने EMI network card की लिमिट बढ़ाने के लिए 4 दबाएं। अपने लोन अकाउंट की जानकारी 5 दबाएं।
यहाँ पर दोस्तों आपको फिर से 4 नंबर बटन को दबाना है।
अपने लिए उपलब्ध एक्सक्लूड अपने नो ड्यू सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए 1 दबाएं। अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की जानकारी अपडेट करने के लिए 2 दबाएं। हमारे कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव से बात करने के लिए 3 दबाएं।
यहाँ पर दोस्तों आपको 3 नंबर बटन को दबाना है।
कृपया प्रतीक्षा करें, हम आपकी कॉल हमारे कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव को ट्रांसफर कर रहे हैं। ये कॉल ट्रेनिंग और गुणवत्ता कारणों से रिकॉर्ड की जा सकती है।
Good afternoon.
Welcome to Bajaj Finance. My name is Nandini. How may I assist you?
Ji ma'am नमस्कार, मैं सुनील दुबे बात कर रहा हूँ।
जी सर बोलिए, किस प्रकार सहायता कर सकते हैं हम आपकी?
जी मैम, मेरे को मेरे कार्ड की लिमिट पता करनी थी।
जैसे कि मैं आपकी क्वेरी समझ पा रही हूँ सर, आपको अपनी EMI card की जो लिमिट है वो पता करनी है सर, राइट?
जी जी। सो दोस्तों, आप लोग भी इसी प्रकार से अपने Bajaj finance customer care से बात कर सकते हैं। सो I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।